उत्तर प्रदेश में छात्र छात्राएं अब क्लास बंक करके स्कूली ड्रेस में किसी भी सार्वजनिक स्थान पर प्रवेश नहीं पा सकेंगे। इस संबंध में उत्तर प्रदेश बाल अधिकार सनरक्षन आयोग की ओर से एक सिफारिश पत्र भेजा गया है। इसे प्रदेश के सभी जिलाधिकारियों को भेजा गया है और आदेश के अनुरूप एक्षन लेने को कहा गया है। दरसल बाल सनरक्षन आयोग नाबालिक बच्चों के साथ घटित होने वाली। अप्रिय घटनाओं को रोकने के लिए यह नियम लागू करना चाह रहा है अपने आदेश में आयोग ने कहा है की। संग्यान में आया है कि स्कूल में पढ़ने वाले तमाम छात्र छात्राएं समय पर स्कूल न जाकर अन्य। सार्वजनिक स्थानों जैसे होटल, पार्क, मॉल या अन्य जगहों पर समय व्यतीत करते हैं। ऐसी परिस्थितियों में उनके साथ अप्रिय घटना को लेकर संभावना बढ़ जाती है। लिहाजा सभी जिलादिकारीों को निर्देशित किया जाता है कि जिले के किसी भी सार्वजनिक स्थान पर छात्र छात्राओं को स्कूल यूनिफॉर्म में प्रवेश न दिया जाय आयोग ने एक हफ़ते में इस पर अमल करने के लिए कहा है। जिला धिकारियों को एक हफ़ते के भीतर इस आदेश पर कार्रवाई कर रिपोर्ट देने के लिए भी कहा गया है बता दे कि बाल अधिकार सनरक्षन आयोग समय समय पर किशोरों तथा बच्चों के कल्यान से संबंधित आदेश जारी करता रहता है मैं इस सरकार के फैसले से बहुत ज़्यादा सहमत हूँ क्योंकि यहां पर क्या होता है कि बच्चे आते हैं बिरावड यूनिफॉर्म आते हैं और कहीं भी कैफे में जा रहे हैं सिनेमा होल जा रहे हैं मत. हुआँ सिख्चा में शुधार होगा अपराद हो को लेका है . अपराद भी इसमें कम होगे क्योंकि बच्चे कलद बय बहु नहीं जा पाएंगे क्यों क्योंकि यहाँ पर बैहनें अनुको सिख्चा मिलेगे अगर उन्हें नहीं जाने दिया जाए इंट्री नहीं मिलेगी तो वह कॉलेज ही आएंगे और अपनी पढ़ाई और सिक्षा पर ध्यान देखने के लिए पार्क में रेश्टूडेंट को इंट्री नहीं मिलेगी क्या मनना है सरी सरकार का अच्छा फैसला है इस वजए से स्टूडेंट अपने कोलेज में रेगुलर पढ़ाई कर पाएंगे और अपने एजुकेशन को ज्यादा टाइम दे पाएंगे और इससे उनके आगे की फ्यूचर में भी काफी बेनिफेट्स होगा हमाँ परेंट्स की टेंशन में दूर हो जाएंगे इस सरकार का फैसला काफी अच्छा है इससे परेंट्स को भी वो निरर रहेंगे कि हमारे बच्चे कॉलेज में जा रहे हैं और दूसरा यह है कि हमारी जो एज़िकेश में भी इंप्रूमेंट आएगा इससे काफी अच्छा फैसला है क्या नाम है आपका निर्मलतवारी बताएं सरकार ने फैसला लिया है कि जो बच्चे स्कूल या कोलेज पढ़ने आती ते ड्रेस में यह बहुत अच्छा फैसला है जिससे बच्चे आएंगे तो अपने कोलेजी जाएंगे उसके अराबा और कहीं जाने का उनके पास रास्ता नहीं रहेगा और अपने पढ़ाई पर अच्छे दे रहे तो ध्यान देंगे वो अच्छा फैसला है